दोस्तों, bigg boss 13 की रही क्वीन और पंजाब की कैटरीना कैफ आप सबकी चहेती Shehnaz Gill अभी थोड़ी ही देर पहले live video में आई और काफ़ी लंबी live video इन्होंने की अपने फैंस के साथ। इस live video के दौरान आपको बता दूं कि Shehnaz Gill ने कई ऐसे राज खोले अपने बारे में जो कि मैं आपको डिटेल में बताने वाली हूं। सना ने कहा कि Badshah के साथ सॉन्ग करना, एल्बम करना मेरा एक ड्रीम था, जो कि अपने फैंस को इसका क्रेडिट देते हुए, thank you बोलते हुए कि ये सब कुछ आप फैंस की वजह से ही हो पाया है कि आज मैं Badshah के साथ इतना बड़ा एल्बम कर रही हूँ। और शहनाज़ ने live video के दौरान ये भी बताया कि वो कौन सी जगह पे हैं इस टाइम, लेकिन वो बताना तो नहीं चाहती थी, लेकिन फैंस की जिद की वजह से live video के दौरान इतने भर भर के कमेंट्स आ रहे थे। शहनाज़ से उनके फैंस सवाल पे सवाल किए जा रहे थे कि भाई हमें बताओ आप कहाँ हो, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। तो शहनाज़ को मजबूरी में बताना पड़ा, हालांकि वो नहीं बताना चाहती थी कि वो इस टाइम कहाँ पे है। आप लोगों की फेवरेट शहनाज़ हैं इस टाइम Canada में। जी हाँ, Canada में वो बहुत ज़्यादा रूम के अंदर बोर हो रही थी और live video उन्होंने किया और अपने फैंस के साथ कम से कम 20 से 25 मिनट तक उन्होंने बात की, बहुत सारी बातें की, बहुत सारे राज खोले। वहीं बातों बातों में उन्होंने फैंस से बोला कि भाई ये इंडस्ट्री वाले इतने कई गंदे होते हैं। पहले तो उन्होंने कहा कि कई ऐसे गंदे होते हैं, सभी को नहीं बोला उन्होंने। गंदे मीन्स कि बिहेवियर को लेके एटीट्यूड दिखाते हैं, एरोगेंट दिखाते हैं, बायस्ड होते हैं। बट उन्होंने कहा कि Badshah के साथ एल्बम करने से पहले मुझे भी ऐसा लगता था कि ये एरोगेंट टाइप का होगा Badshah, बट उन्होंने कहा कि नहीं, बहुत केयरिंग है, बहुत ध्यान रखा Badshah ने मेरा। जैसे कि अपने फैंस को उन्होंने बोला कि जैसे आप लोग मुझे प्यार देते हो, ध्यान रखते हो, ऐसे ही Badshah ने भी मेरे को सपोर्ट किया और प्राउड फील कराया। वहीं एक फैंस ने live video के दौरान शहनाज़ से पूछ डाला कि आपका कश्मीर वाला गाना एल्बम कब आ रहा है, तो शहनाज़ ने पहले स्माइल करा और बोला कि भाई बहुत जल्द आने वाला है, लेकिन इसके लिए आपको पूछना होगा Badshah से। जी हाँ, उन्होंने कहा मुझसे मत पूछिए, जाकर Badshah से पूछिए कि कब वो इस गाने को, कश्मीर वाले गाने को, जिसमें कि Shehnaz Gill बहुत ही सुंदर और ब्यूटीफुल लग रही हैं, कश्मीर की कली लग रही हैं, जितनी तारीफ़ करें कम है उनकी कश्मीर वाली फ़ोटो को लेकर। तो उसके लिए उन्होंने कहा Badshah जब रिलीज़ करेंगे उस गाने को तभी होगा, भाई हमें नहीं पता कब होने वाला है। तो अभी सस्पेंस बना रखा है Shehnaz Gill ने अपने न्यू एल्बम को लेकर। वेल, वो Canada गई हैं और वहाँ पे भी Badshah के साथ ही वो शूट कर रही हैं।
एक और न्यू एल्बम। तो आपको कई सारे न्यू एल्बम Badshah के साथ Shehnaz Gill का देखने को बहुत ही जल्द मिलने ही वाला है। वहीं फैंस ने कहा sidnaaz की जोड़ी आपको कैसी लगती है, sidnaaz हैशटैग के बारे में आपका क्या कहना है? तो शहनाज़ का जवाब था भाई sidnaaz की वजह से तो मैं यहाँ पर हूँ, sidnaaz तुमने इतना ट्रेंड कर दिया है कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है sidnaaz हैशटैग। तो फॉर एवर sidnaaz तो रहेगा ही रहेगा, क्योंकि सिद्धार्थ और शहनाज़ की जोड़ी जो इतनी लाजवाब है। वेल आपका क्या कहना है सिद्धार्थ और शहनाज़ की जोड़ी को लेकर, इन दोनों की शादी को लेकर? अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, इनकी न्यू एल्बम को लेकर भी। मैं Pooja फिर से मिलती हूँ नए Video के साथ। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching me, thank you for supporting me.